जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आज की इस वीडियो में हम लास्ट सिक्स मंथ के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों हमेशा की तरह इन सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे ताकि आपको किसी भी क्वेश्चन को रटने की ज़रूरत ना पड़े। तो आइए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर कहां पर बनाया जाएगा? तो विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर बनाया जाएगा ऑस्ट्रेलिया देश के पर्थ में। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चूंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए सारे फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में बनाया जाएगा और इसका निर्माण श्री राम वैदिक एवं सांस्कृतिक ट्रस्ट के द्वारा किया जाएगा। लगभग 600 करोड़ रुपए की लागत से ये बनाया जाएगा और 150 एकड़ ज़मीन में ये मंदिर बनाया जाएगा, ठीक है। और इस राम मंदिर की ऊंचाई कितनी रहेगी? 721 फीट इसकी ऊंचाई रहेगी। अभी अयोध्या में जो राम मंदिर बनकर तैयार हुआ है उसकी ऊंचाई है 161 फीट। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे अयोध्या से ये कितना ऊंचा बनेगा, ठीक है। नंबर सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो बताइए हरियाणा के नए मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? तो अभी जो हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री थे मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और 12 मार्च को नए मुख्यमंत्री बन गए हैं नायब सिंह सैनी। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मार्च 2024 में प्रथम नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड 2024 किसने प्रदान किए हैं? तो नेशनल क्रिएटर अवार्ड जो हैं ये इसी साल शुरू करे गए, ठीक है, और पहली बार ये अवार्ड नरेंद्र मोदी जी ने प्रदान करे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये अवार्ड वितरित किए हैं। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नेशनल क्रिएटर अवार्ड। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा तो कंप्लीट फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। 8 मार्च 2024 को मोदी जी ने नई दिल्ली के भारत मंडपम में प्रथम नेशनल क्रिएटर अवार्ड प्रदान किए हैं, ठीक है, और देश भर के कुल 23 लोगों को ये अवार्ड दिए गए हैं, ठीक है। और इस पुरस्कार की शुरुआत 2024 में ही करी गई। और हम बात करें कि कुछ महत्वपूर्ण विजेता जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं तो नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड 2024 के कुछ महत्वपूर्ण विजेता हैं। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि सर्वश्रेष्ठ रचनाकार का जो अवार्ड है ये किसने जीता है? जया किशोरी ने जीता है, ठीक है। कथावाचक हैं जया किशोरी, आप लोग जानते होंगे। और ग्रीन चैंपियन का अवार्ड जीता है पंक्ति पांडे ने। और सर्वश्रेष्ठ कहानीकार का जो पुरस्कार है ये कीर्तिका गोविंदा स्वामी ने जीता है। Cultural ambassador of the year का अवार्ड जीता है गायिका मैथिली ठाकुर ने, ठीक है, जो कि बिहार निर्वाचन आयोग की एम्बेसडर हैं वर्तमान में। और टेक श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ क्रिएटर का अवार्ड जीता है गौरव चौधरी ने, ठीक है। आप लोग जानते होंगे ये यूट्यूबर हैं और टेक कैटेगरी में वीडियो बनाते हैं। और पसंदीदा ट्रैवल क्रिएटर के लिए अवार्ड जीता है कामिया जानी ने, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण विजेता थे जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। टोटल याद रखना, टोटल तेईस लोगों ने नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला क्रिकेट में सबसे तेज गेंद फेंकने का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया? महिला क्रिकेट में सबसे तेज गेंद फेंकने का रिकॉर्ड बनाया है शबनीम इस्माइल ने। किसने बनाया? शबनीम इस्माइल ने बनाया और ये दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेटर हैं। डिटेल से समझ लेते हैं तो शबनीम इस्माइल दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेटर हैं और ये भारत में जो डब्ल्यू पी एल चल रहा है महिला प्रीमियर लीग, इसमें मुंबई इंडियंस टीम में खेल रही हैं और इन्होंने 5 मार्च 2024 को महिला क्रिकेट में सबसे तेज गेंद फेंकने का रिकॉर्ड बनाया। इन्होंने दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ एक सौ बत्तीस दशमलव एक किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज गेंद फेंकी है, ठीक है। तो सबसे तेज गेंद फेंकने का रिकॉर्ड याद रखना शबनीम इस्माइल के पास में है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी जी ने किस नदी के नीचे किया है? तो याद रखना भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया है पीएम नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है। और किस नदी के नीचे? तो हुगली नदी के नीचे, ठीक है। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, हुगली नदी के नीचे। और स्थान यदि पूछा जाएगा तो आप कहेंगे कि कोलकाता में इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा क्रूज मियामी बंदरगाह से अपनी पहली यात्रा के लिए रवाना हुआ है। इस क्रूज का नाम क्या है? याद रखना विश्व का सबसे बड़ा क्रूज और इसको नाम दिया गया है icon of the seas. A option हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में हम थोड़ी सी डिटेल समझेंगे। 27 जनवरी 2024 को विश्व का सबसे बड़ा क्रूज मियामी बंदरगाह है, जो कि अमेरिका का बंदरगाह है, तो मियामी बंदरगाह से विश्व का सबसे बड़ा क्रूज अपनी पहली यात्रा के लिए निकला है और इस क्रूज का नाम आइकन ऑफ the seize रखा गया है। और ये जो क्रूज है ये रॉयल कैरेबियन के द्वारा तैयार किया गया है। और क्रूज का नामकरण किसने किया, ये क्वेश्चन यदि पूछा जाए तो प्रसिद्ध फुटबॉलर हैं लियोनेल मेसी, इन्होंने इस क्रूज का नामकरण किया है। इस क्रूज की लंबाई है 1200 फीट और ऊंचाई है 20 मंजिला है ये क्रूज। ओके, और इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा जाए उससे पहले दोस्तों, यदि आप बिल्कुल डिटेल में Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, जिस प्रकार से हम बिल्कुल डिटेल में Current Affairs को पढ़ रहे हैं, बिल्कुल आसान भाषा में Current Affairs को पढ़ रहे हैं, महत्वपूर्ण Current Affairs को पढ़ रहे हैं, यदि आप इसी प्रकार से पूरे साल का Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो हमारी Current Affairs की eBook लॉन्च हो गई है। इस eBook में आपको Topic wise current affairs मिल जाएगा और मंथली वाइज Current Affairs मिल जाएगा, ठीक है। और इसी क्रम में हमारी Static GK की रामबाण ई बुक लॉन्च हो गई है, तो इस e-book को भी आप परचेस कर सकते हैं। इस e-book के अंदर आपको विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल, भारत का इतिहास, भारत का संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान और साथ में मिल जाएगा आपको कंप्यूटर जीके, यानी कि कंप्लीट Static GK यहाँ पर मिल जाएगा। साइंस की e-book लॉन्च हो गई है, तो इन सभी e-book को परचेस करके आप अपनी स्टडी को मजबूत कर सकते हैं, एग्जाम में सिलेक्शन ले सकते हैं। मैंने कहा था इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विश्व का सबसे बड़ा कंटेनर जहाज OOCL Valencia किस देश के द्वारा निर्मित किया गया? तो याद रखना दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा कंटेनर जहाज, इसको नाम दिया गया है OOCL Valencia और ये निर्मित किया गया है चाइना देश के द्वारा। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने बुजुर्गों के डाक मतपत्र मतदान के लिए उम्र सीमा में बदलाव किया है, आपको नई उम्र सीमा बताना है। तो देखिए, सबसे पहले याद रखो कि बुजुर्गों के डाक मतपत्र मतदान के लिए जो पहले उम्र सीमा थी ये 80 वर्ष थी, ठीक है, लेकिन बदलाव के बाद नई उम्र सीमा जो है ये 85 वर्ष कर दी गई है, 85 वर्ष या फिर इससे अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीनों सेनाओं का संयुक्त अभ्यास भारत शक्ति का आयोजन किस जगह पर किया गया? दोस्तों भारत शक्ति जो है ये तीनों सेनाओं का संयुक्त अभ्यास है और इसका आयोजन किया गया है जैसलमेर के पोखरण में। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों भारत शक्ति ये भारत की तीनों सेनाओं का संयुक्त सैन्य अभ्यास है और इस अभ्यास में तीनों भारतीय सेनाएं स्वदेशी निर्मित हथियारों की क्षमताओं का प्रदर्शन करती हैं, ठीक है। आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो राजस्थान के जैसलमेर के पोखरण में आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए कि किस राज्य सरकार ने भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform C space launch किया है? तो दोस्तों याद रखना, भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform है सी स्पेस और इसको लॉन्च किया है केरल के सीएम पिनराई विजयन ने। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए, अभी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष बन गए हैं, इनका नाम बताइए। तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष बन गए हैं किशोर मकवाना। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे तेज और स्वदेशी डिजाइन वाले आईपी एमपीएलसी राउटर की स्पीड बताएं जिसे केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने लॉन्च किया है। तो भारत के सबसे तेज स्वदेशी डिजाइन वाले आईपीएमएलसी राउटर की जो स्पीड है ये 2.4 टीबीपीएस है। टीबीपीएस मतलब टेराबाइट टेराबाइट पर सेकंड, ठीक है। और इसको लॉन्च किया है अश्विनी वैष्णव ने। तो अश्विनी वैष्णव जो हैं ये आईटी मंत्री हैं और रेल मंत्री भी हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कुवैत सिटी में संपन्न एशियन शॉटगन चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कुल आठ पदक जीतकर पदक तालिका में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो एशियन शॉटगन चैंपियनशिप की बात करें, इसमें भारत ने आठ पदक जीतकर पदक तालिका में तीसरा स्थान हासिल किया है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब इस चैंपियनशिप के बारे में हम कंप्लीट फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि एशियन शॉटगन चैंपियनशिप का आयोजन कहां पर किया गया, तो आप कहेंगे कुवैत सिटी में आयोजन किया गया। ग्यारहवां संस्करण खेला गया है और इस चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? आठ पदक जीते हैं, एक गोल्ड है, तीन सिल्वर हैं और चार हैं ब्रॉन्ज। और पदक तालिका में भारत तीसरे स्थान पर रहा है। पहले स्थान पर रहा है चाइना, दूसरे स्थान पर रहा है ताइवान, अपना देश भारत तीसरे स्थान पर रहा है। बताइए, समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देने के लिए पहला राष्ट्रीय सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों गुजरात के कच्छ में। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र स्वर्वेद महामंदिर कहाँ स्थित है जिसका अनावरण पीएम मोदी जी ने किया है? तो याद रखना दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र, इसको नाम दिया गया स्वर्वेद महामंदिर, ठीक है, और ये स्थित है उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र है, ठीक है। तो ये कितनी मंजिला है? सात मंजिला है, ठीक है। और इस ध्यान केंद्र में बीस हजार साधक एक साथ बैठ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यूनेस्को ने गुजरात के किस पारंपरिक नृत्य को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया है? तो गुजरात के किस नृत्य को शामिल किया गया? गरबा नृत्य को। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा पड़ोसी देश दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है? तो भारत का पड़ोसी देश है म्यांमार, ठीक है, और ये दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, BBC sport personality of the year 2023 किसे चुना गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों मेरी एरप्स के लिए, ठीक है, और ये कौन है? इंग्लैंड की गोलकीपर हैं। नेक्स्ट वन की हम बात करें इसी क्रम में, तो भारतीय मूल के किस व्यक्ति को बीबीसी यानी कि ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया?
तो बीबीसी के अध्यक्ष बने हैं भारतीय मूल के व्यक्ति, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इनका नाम क्या है? Sameer Shah. C option correct हो जाएगा। बीबीसी की बात करें तो ये सबसे बड़े टेलीविज़न नेटवर्क में से एक है जो दुनिया भर के विभिन्न देशों में समाचार कार्यक्रम प्रसारित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सभी आवारा कुत्तों की नसबंदी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Bhutan. Next question है, हाल ही में किसे तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद यानी कि एसीसी का अध्यक्ष चुना गया? तो एसीसी का अध्यक्ष तीसरी बार चुना गया है अमित शाह के बेटे जय शाह के लिए, ठीक है। और देखिए जय शाह के पास एसीसी के अध्यक्ष का पद तो है ही, इसके अलावा इनके पास में बीसीसीआई के सचिव का पद भी है, ठीक है। मतलब इनके पास में दो पद हैं और आपके पास में कितने पद हैं? एक भी नहीं। लेकिन हम मेहनत कर रहे हैं और एक पद, एक नौकरी हासिल करके जरूर रहेंगे। और हम बात करें एसीसी की तो एशियन क्रिकेट काउंसिल इसका फुल फॉर्म होता है। स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में, हेडक्वार्टर है श्रीलंका के कोलंबो में और इसका आदर्श वाक्य है cricket for good. Next one की बात करें तो हाल ही में पुलिस व्हाट्सएप चैनल लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो पुलिस व्हाट्सएप चैनल लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है उत्तर प्रदेश। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में कौन सा राज्य अपने सभी जिलों में होल मार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला पहला राज्य बन गया? तो अपने सभी जिलों में होल मार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला पहला राज्य बन गया है केरला। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय एमी डायरेक्टरेट अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई? करेक्ट आंसर हो जाएगा एकता कपूर, ठीक है। ये जो एकता कपूर हैं ये फिल्म मेकर और प्रोड्यूसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वरिष्ठ नागरिकों के जीवन में सुधार लाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वयोश्री योजना शुरू करी है? तो मुख्यमंत्री वयोश्री योजना शुरू करी है महाराष्ट्र राज्य ने। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फरवरी 2024 को पीएम नरेंद्र मोदी ने एकीकृत समुद्री सर्वाइकल प्रशिक्षण केंद्र ओएनजीसी संस्थान का उद्घाटन कहां पर किया? करेक्ट आंसर हो जाएगा गोवा में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय किस शहर में बनाया जा रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हैदराबाद में बनाया जा रहा है। हम बात करें कि जो भारत का पहला डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय है इसकी आधारशिला रखी है जी किशन रेड्डी ने। जी किशन रेड्डी ये केंद्रीय संस्कृति मंत्री हैं और आधारशिला आधारशिला रखी है 5 फरवरी 2024 को कहाँ पर? हैदराबाद में। और इसका उद्देश्य क्या है? तो पुरालेखीय विरासत की समृद्धि को संरक्षित करना और इस संग्रहालय में विभिन्न भाषाओं एवं कालखंडों के एक लाख से अधिक प्राचीन शिलालेखों का प्रदर्शन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात सरकार द्वारा शुरू की गई नमोश्री योजना के तहत राज्य की गर्भवती महिलाओं को कितने रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करी जाएगी? तो देखिए दोस्तों, अभी गुजरात के जो वित्त मंत्री हैं इनका नाम है कनु भाई देसाई, ठीक है। तो कनु भाई देसाई ने गुजरात का बजट पेश किया और इसी दौरान तीन महत्वपूर्ण योजनाओं को शुरू किया है। उन तीन महत्वपूर्ण योजनाओं में से एक है नमो श्री योजना और इस योजना के तहत राज्य की जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको बारह हजार रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान करी जाएगी, ठीक है। और दूसरी योजना की हम बात करें तो गुजरात ने बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से, ठीक है, नमो सरस्वती योजना शुरू करी है। किसने करी है? गुजरात ने शुरू करी है, ठीक है। अच्छा, जो नमो सरस्वती योजना है इसके बारे में जान लेते हैं। तो शुरू करी गई है गुजरात के वित्त मंत्री कनुभाई देसाई के द्वारा 2 फरवरी 2024 को शुरू करी गई। उद्देश्य है बालिका शिक्षा को बढ़ावा देना और इस योजना के तहत ग्यारहवीं एवं बारहवीं कक्षा के विज्ञान संकाय में पढ़ रही, यानी कि ऐसी छात्राएं जो ग्यारहवीं एवं बारहवीं कक्षा में साइंस स्ट्रीम से पढ़ रही हैं उनके लिए क्रमशः दस हज़ार रुपये और पंद्रह हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान करी जाएगी। यानी कि दो सालों में टोटल पच्चीस हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान करी जाएगी नमो सरस्वती योजना में। इसी क्रम में एक और योजना है, कक्षा नौ से बारहवीं तक की लड़कियों को वित्तीय सहायता देने के उद्देश्य से किस राज्य की सरकार ने नमो लक्ष्मी योजना शुरू करी है? तो नमो लक्ष्मी योजना भी गुजरात ने शुरू करी है और ये योजना कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की लड़कियों को वित्तीय सहायता देने के लिए शुरू करी गई है, ठीक है। तो नमो लक्ष्मी योजना में क्या होगा? तो कक्षा नौवीं से बारहवीं तक यानी कि चार साल की अवधि में पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। टोटल कितने? पचास हजार रुपये। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो अनिल कुमार लाहोटी जो हैं ये ट्राई के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ट्राई की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है telecom regulatory authority of India. स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, अध्यक्ष बन गए हैं अनिल कुमार लाहोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? तो एसएसबी के नए महानिदेशक बन गए हैं दलजीत सिंह चौधरी। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने रश्मि शुक्ला का स्थान लिया है। हम बात करें एसएसबी की तो सशस्त्र सीमा बल इसका फुल फॉर्म होता है। स्थापना उन्नीस में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, और इसका आदर्श वाक्य यानी कि मोटो है सेवा, सुरक्षा और बंधुत्व, यानी कि सर्विस, सिक्योरिटी एंड ब्रदरहुड जो है ये एसएसबी का मोटो है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफिल टावर में यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को लॉन्च किया गया। आपको बताना है कि जो एफिल टावर है ये किस देश में स्थित है। सभी को पता भी होगा कि एफिल टावर ये फ्रांस देश में स्थित है। इसके बारे में हम कुछ फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। तो एफिल टावर फ्रांस की राजधानी पेरिस में स्थित है और किस नदी के किनारे, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो एफिल टावर फ्रांस में सीन नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। और एफिल टावर को अठारह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति के 100 साल पूरे होने के उपलक्ष्य पर बनाया गया था और इसकी डिज़ाइन तैयार करी थी गुस्ताव एफिल ने, ठीक है। और इन्हीं के नाम पर इसका नाम एफिल टावर रखा गया। ऊंचाई की बात करें तो 300 मीटर इसकी ऊंचाई है, लेकिन 300 मीटर इसकी ऊंचाई हो जाती है, लेकिन यदि हम इसके एंटीना को भी काउंट कर लें, ठीक है, तो एंटीना 34 मीटर का है केवल, तो एंटीना को काउंट कर लें तो 334 मीटर इसकी हाइट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का ऐसा पहला देश जिसकी संसद ने गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला कानून पारित किया है। तो गर्भपात को संवैधानिक अधिकार देने वाला पहला देश क्या कौन सा बन गया है? फ्रांस बन गया है। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए किस राज्य सरकार ने बुजुर्ग पेड़ों के लिए प्राणवायु देवता पेंशन योजना शुरू करी है? तो बुजुर्ग पेड़ों के लिए प्राणवायु देवता पेंशन योजना शुरू करी है हरियाणा की सरकार ने। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन को हम डिटेल से समझेंगे। तो हाल ही में हरियाणा राज्य ने बुजुर्ग पेड़ों के लिए प्राणवायु देवता पेंशन योजना शुरू की है। इसी के साथ हरियाणा राज्य बुजुर्ग पेड़ों के लिए पेंशन योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। और ये यो, ये जो योजना है इसमें 75 वर्ष या फिर उससे अधिक उम्र के पेड़ों को शामिल किया गया और इस योजना के तहत राज्य के निवासियों को उनकी संपत्ति पर मौजूद बुजुर्ग पेड़ों के रखरखाव देखभाल के लिए सत्ताईस सौ पचास रुपये प्रति वर्ष यानी कि हर साल दिए जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गोवा के कर्नेल काजू को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है। आपको बताना है कि ये जो कर्नेल काजू है इसे सोलहवीं शताब्दी में किसके द्वारा भारत लाया गया था, जो कि अब बड़ा उद्योग बन गया है। तो कर्नेल काजू ये भारत लाया गया था पुर्तगालियों के द्वारा। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा और इसको हाल ही में जीआई टैग दिया गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हंगरी के नए राष्ट्रपति बन गए हैं, इनका नाम क्या है? तो तामस तामस सोल्योक इनका नाम है, ठीक है। और हंगरी की राजधानी सभी को पता होगा बुडापेस्ट है। और हम बात करें कि करेंसी क्या है, तो हंगरी की करेंसी हो जाती है फोरेंट। और नए राष्ट्रपति बन गए हैं तामस सुलयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान शुरू किया है? तो हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान जो है ये शुरू किया है उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने, ठीक है। और इस अभियान का उद्देश्य क्या है? तो देश के सभी नागरिकों को संविधान, कानूनी अधिकारों और अपने कर्तव्यों के बारे में जागरूक करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। अभी जनवरी 2024 में जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? तो जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है महाराष्ट्र के मुंबई में। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लॉन्च पुस्तक fertilising the future, fertilising the future इस पुस्तक का टाइटल है, ठीक है, और पूरा नाम है fertilising the future Bharat march towards fertiliser self sufficiency, ठीक है, लेकिन आपको टाइटल याद रखना है फर्टिलाइजिंग दी फ्यूचर। और इस पुस्तक के लेखक आपसे पूछे जाएंगे तो ये पुस्तक लिखी है डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने। डॉक्टर मनसुख मंडाविया की बात करेंगे तो ये रसायन एवं उर्वरक तथा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2024 में कहां पर किसान मेला 2024 का आयोजन किया गया? तो किसान मेला 2024 का आयोजन किया गया है गुजरात के आणंद जिले में। नेक्स्ट वन की बात करें, हाल ही में संपन्न पुरुष वर्ग की तेरहवीं राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता? राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2024 का खिताब पुरुष वर्ग में बात करें तो पुरुष वर्ग में ये खिताब जीत लिया है लद्दाख ने। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप की बात करें तो इसका आयोजन किया गया हिमाचल प्रदेश के काजा में, और पुरुष वर्ग और महिला वर्ग दोनों वर्गों का आयोजन हिमाचल प्रदेश के काजा में किया गया। पुरुष वर्ग का ये तेरहवां संस्करण था, पुरुष वर्ग में ये खिताब जीत लिया है लद्दाख ने, ठीक है। और महिला वर्ग का ग्यारहवां संस्करण था और महिला वर्ग का खिताब जीत लिया है आईटीबीपी की टीम ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यूनेस्को ने किस भारतीय शहर को संगीत शहर घोषित किया है? तो संगीत शहर किसको घोषित किया गया है? मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर को संगीत शहर घोषित किया है यूनेस्को ने, ठीक है। और इसी क्रम में यूनेस्को ने भारत का पहला साहित्य शहर किसे घोषित किया? तो यूनेस यूनेस्को ने भारत का पहला साहित्य शहर यानी कि सिटी ऑफ लिटरेचर ये घोषित किया है केरला के कोच्चिकोड शहर के लिए। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बताइए, हाल ही में Indo American chamber of commerce सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? नई दिल्ली में आयोजन किया गया है, ठीक है। और इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या है? तो भारत अमेरिका के बीच आर्थिक और राजनीतिक संबंधों को मजबूत करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। बताइए, सेंट्रल बैंकिंग पब्लिकेशन के द्वारा गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार ये आरबीआई के वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास को दिया गया है। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और शक्तिकांत दास की बात करें तो ये आरबीआई के गवर्नर हैं वर्तमान में, लेकिन कौन से नंबर के गवर्नर हैं आरबीआई के? तो ये आरबीआई के 25वें नंबर के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चौरासीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित हुआ है? करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र के मुंबई में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में चौथा राष्ट्रीय चिल्का पक्षी महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित किया गया? इसका आंसर आप लोग भी लगा सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ए, क्या लिखा है क्वेश्चन में? ए, ए, राष्ट्रीय चिल्का पक्षी महोत्सव, तो चिल्का झील आपको याद आना चाहिए। चिल्का झील कहाँ पर है? उड़ीसा में, ठीक है। तो राष्ट्रीय चिल्का पक्षी महोत्सव का आयोजन भी उड़ीसा में किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में संपन्न फुटबॉल प्रतियोगिता कलिंग सुपर कप 2024 का खिताब किसने जीता? तो कलिंग सुपर कप 2024 का खिताब जो है ये ईस्ट बंगाल ने जीत लिया है। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम बात करें तो ये जो प्रतियोगिता है इसका आयोजन किया गया उड़ीसा के भुवनेश्वर में, ठीक है, और जीता है ईस्ट बंगाल ने। और उपविजेता की बात करें तो उड़ीसा एफसी उपविजेता रहा है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, फरवरी 2024 में जारी टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2023 के अनुसार विश्व का सबसे अधिक भीड़ भाड़ वाला शहर कौन सा है? विश्व का सबसे ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला शहर टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार लंदन है। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल से समझ लेते हैं क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, फरवरी 2024 को टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स जारी किया गया और इसके अनुसार सबसे ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले चार शहरों की बात करें तो लंदन पहले स्थान पर है, आयरलैंड का डबलिन दूसरे स्थान पर है, कनाडा का टोरंटो तीसरे स्थान पर है, इटली का मिलान शहर चौथे स्थान पर है। अच्छा, इस इंडेक्स में टॉप टेन शहरों में दो भारतीय शहर भी हैं। कौन कौन? एक तो बेंगलुरु है कर्नाटक का, ये छठवें स्थान पर है, ठीक है। महाराष्ट्र का पुणे है, ये सातवें स्थान पर है। दोस्तों यहाँ पर हमने लास्ट सिक्स मंथ के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्टी क्वेश्चन को डिस्कस किया बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में। यदि आप इसी प्रकार से बिल्कुल डिटेल में Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, Monthly Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, Topic Wise Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी Current Affairs की अपडेट eBook लॉन्च हो गई है। इस eBook के अंदर आपको पूरे साल के Current Affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिल जाएंगे बिल्कुल आसान भाषा में। इसी क्रम में हमारी Static GK की रामबाण ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक के अंदर आपको विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल, भारत का इतिहास, इतिहास के तीनों पार्ट मिलेंगे, भारत का संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान के भी तीनों पार्ट मिलेंगे और साथ में आपको मिल जाएगा कंप्यूटर जीके, यानी कि Static GK का कंप्लीट निचोड़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। इस ई बुक में 5000 से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कलेक्शन किया गया है। साथ में साइंस की ई बुक भी लॉन्च हो गई है। इन सभी ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अपनी स्टडी को मजबूत करने के लिए, एग्जाम में सिलेक्शन हासिल करने के लिए हमारी इन सभी ई बुक को आप परचेस कर लीजिए। एक क्वेश्चन जो आपको छोड़कर जा रहा हूं, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। भारत का कौन सा पड़ोसी देश जो कि दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है। इससे हमें पता चलेगा कि आप हमारा वीडियो कितने अच्छे से देखते हैं, आप सीरियस स्टूडेंट हैं कि नहीं, आप पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, आपके व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर जितने भी स्टडी से रिलेटेड ग्रुप हों सभी ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर कीजिए। जो हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो उसका नो, नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी प्रकार से Topic Wise Current Affairs और Static GK देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए। प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी आई बटन में, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। Thank you दोस्तों, आपके बहादुर सर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।